देखिए, सरकार किसान हित की सरकार है और किसान के अगर फसल का कोई खराबा होता है, सरकार उसके ऊपर तुरंत तत्परता से काम करते हुए उस तक मुआवजा पहुँचाने का काम करती है और ध्यान भी रखती है कि कहीं पर किसी प्रकार की अगर किसान की फसल के ऊपर प्राकृतिक आपदा आती है, उस प्राकृतिक आपदा के कारण उसको नुकसान होता है तो उसकी भरपाई के लिए सरकार समय समय के ऊपर एक पोर्टल के माध्यम से उनका रजिस्ट्रेशन करके उन तक मुआवजा पहुँचाने का काम करती है। और उसी कड़ी के अंदर आज 2023 जो खरीफ की फसल है उसके खराबे का, जो नरमा की फसल है, कॉटन की फसल, उसके खराबे का, चाहे वो गुलाबी सुंडी से हुआ है या अन्य कोई प्राकृतिक उसके ऊपर आपदा आई है, उसके कारण से जो उसका खराबा हुआ था, लगभग आज सतासी करोड़ पचानवे लाख रुपए का आज मुआवजा उन तक पहुँचा है। और क्योंकि सरकार लगातार ये पोर्टल जिसके ऊपर अगर किसान की फसल खराब होती है वो अभी भी खुला है। हम परमपिता परमात्मा से ये प्रार्थना भी करते हैं कि हमारे जो किसान हैं वो कुशल रहें, किसी प्रकार की उनके ऊपर प्राकृतिक आपदा ना आए और अगर कोई इस प्रकार की दिक्कत परेशानी आती है तो सरकार पूर्ण रूप से किसान के साथ खड़ी है ताकि किसानों को किसी प्रकार की दिक्कत नहीं है। और जो ये मुआवजा 2023 का था आज उसको हमने रिलीज किया है, लगभग ये सतासी करोड़ पचानवे लाख रुपए की अमाउंट का ये मुआवजा आज जारी हुआ है। जो हमारी दीनदयाल उपाध्याय योजना है, अंत्योदय परिवार सुरक्षा योजना, उसके माध्यम से भी क्योंकि 2884 जो लाभपात्र थे उनको कहीं ना कहीं आ, कोई बीमारी के कारण या कोई दिक्कत वो आती है शारीरिक रूप से, ऐसे पात्र लोगों को मुआवजा ये आज भी वो जारी किया है। ऐसे दो हज़ार आठ सौ चौरासी लाभपात्र हैं जिनके खाते के अंदर राशि वो आज जारी की है ताकि उन तक वो राशि पहुँचे और उनको उस योजना के माध्यम से कोई दुर्घटना बीमा है उसका लाभ मिले। ये सरकार की योजनाएँ हैं। आज उसको भी हमने पैसे को रिलीज किया है, उसको जारी किया है। और इसके अंदर जैसा मैंने बताया है कि जो लाभपात्र व्यक्ति हैं, सरकार ने जिन परिवारों की आय एक लाख अस्सी हज़ार रुपये से कम है, ऐसे परिवारों को जो छः वर्ष से लेकर के बारह वर्ष तक है उनको एक लाख रुपए, और जो बारह वर्ष से लेकर के अठारह वर्ष तक है उनको दो लाख रुपए, और जो अठारह वर्ष से अधिक और पच्चीस वर्ष तक हैं उनको पाँच लाख रुपए, और जो तीन लाख रुपए जो 25 वर्ष से अधिक और 45 वर्ष तक हैं उनको पाँच लाख रुपए और 45 वर्ष से 60 वर्ष तक उनको तीन लाख रुपए की सहायता ये इस योजना के माध्यम से, दयालु योजना के माध्यम से उन तक दी जाती है। और एक आज पोर्टल और लॉन्च किया है कि जो बहुत ही कैंसर या अन्य दुर्लभ बीमारियाँ हैं उसके अंदर एक लिस्ट है पूरी की पूरी, ऐसे जो पीड़ित व्यक्ति हैं, किसी को कोई बीमारी जो हो जाती है उनको उस पोर्टल के ऊपर रजिस्ट्रेशन करेंगे और उनको जिस प्रकार से बुढ़ापा पेंशन सम्मान भत्ता दिया जाता है तीन हज़ार रुपये, उस तरीके के ऊपर उनको ये पेंशन लग करके उनको लाभ पहुंचाने का काम भी ये आज इस पोर्टल के माध्यम से होगा। जो अगर कोई रजिस्ट्रेशन करेगा इस प्रकार का, क्योंकि उसको डॉक्टर वेरीफाई करते हैं, एक टीम बनी हुई है कि इसको कोई कैंसर या अन्य कोई डिजीज़ जो बीमारी है जिसके कारण वो पीड़ित है और इलाज कराने के अंदर उसको दिक्कत आती है, ऐसे लोगों को ये पेंशन की उसके माध्यम से सुविधा है। आज उस पोर्टल को भी ऑनलाइन लॉन्च किया है।